श्री श्रिवाय नमस्तों राध्र में तुम लीदू महलाज दुनिया के लोग नहीं समझते कि शंकर पर जल चड़ाने का क्या लाव है श्यू महापुरान कती है अगर एक दिन श्यू महापुरान की कता कती है सोमवार के दिन भगवान शंकर को अगर जल चड़ाया जाता है तो घर में तेज लच्मी प्राप्त होती है क्या मिलती है तेज लच्मी उनके नित्र से अश्रु जिरा उससे बेलपत्र युद्पत्र पूरी दुनिया में पेवल एक बेलपत्र का ब्रक्षे कैसा होता है जिस ब्रक्ष के नीचे माता लच्मी शाम के समय पर गुवारी लगाने के लिए जाड़ू लड़ू बेलपत्र के पेड़के बेलपत्र का ब्रक्षा जिसके यां लच्मी नहीं किती हो फैसा घर में नहीं आपा हो बहुत चिंता लगी रहती हो लच्छनी से जोड़ी थोड़ी सी मिट्टी बेलपत्र के पेड़के नीचे के उठाकर लिया घर के अंदल लाकर इतनी सी मिट्टी लाकर पटक लिए पांस सुंबर करके देखो छटे सुंबर करने की जरुवत नी पड़ेगी बैपार अपने आप बढ़ना चलो लच्मी शाम के समय पर प्रती द प्रती दिल बेलपत्र के पेड़के नीचे को आरी लाकर शंकरवद्वान की प्रियता बेलपत्र पहले भी कथा में कहां च्पिर करते हैं जिस व्यक्ति के जीवन में धन संपदा वेभव सत्ता लच्छ्मी की थोड़ी भी कमी दिखती हो उसको बेलपत्र के व्रक्ष का फूजन चालू कर देना चाहिए जाओ सुंबार की दिन बेलपत्र व्रक्ष के नीचे जल चड़ाकर जल का सीचन करकर उसी बेलपत्र के नी में भगवान देवदी देव महादेव गोरी शंकर का इस्तमरण करो बेलपत्र की जड़की और बेलपत्र की तना की और बेलपत्र के व्रक्षकी और तुमारा मुखो कोई आसन नहीं कोई आसन नहीं केवल बेलपत्र के व्रक्ष की और तुमारा मुख हो जहां बेलपत्री का व्रक्ष है उसके नीचे बेट कर उसकी छाया में उसकी ओट में पंचाग्छर मंत्र नमस्षिवाय या फिर शडाक्छर मंत्र ओम नमस्षिवाय या फिर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का इस्मर्ण करकर अपने हिर्दाई की बात गवरी शंकर से महादेव से कहे श्यू महापुराण की खथा करती है साथ दिनों में एक दिन सोंबार का इसा होता है जिस दिन 33 और की देवी देवता बेलपत्री के ब्रच के नीचे बेटकर भगवान शंकर और पारवती का इस्मर्ण करते हैं और श्यू पारवती उनकी जोलियां खुशियों से बढ़ते हैं देवता भी जिनका भजन कर रहा है वो बेलपत्री के ब्रच के नीचे निरंतर विराजवान पोठी है और आप लोगों से एक निवेदन और करना चाहेंगे ये मनुष्य का शरीर जब तक रहे ये मानों की देह जब तक रहे जिंदगी में एक बेलपत्री का ब्रच अपने रहते रहते कहीं पर भी लगाना उसको बढ़ा करना उसको बढ़ा करकर जैसे अपने बच्चे को बढ़ा करते हो ऐसे लगा कर बढ़ा कर महादयों से कहना कि मैंने अपनी जिंदगी में मर भी जाओं मेरे प्रांचूट भी जाएं मेरे जानने के बाद मेरे घर के लोग ए जाओ एक बिलपत्री के पोधे को छोटे से बड़ा करो बड़े से बड़ा करो और बड़ा करने के बाद उसको कहीं तुम्हारी मर्जी पड़े जहां उस बेलपत्री के ब्रफ्षिक को लगा। खाली ना जाता कोई खाली ना जाता कोई दर से तुम्हारे में भी खड़ी हूं नदी बाहे पसारे बेसाथ के महीने में तो आपको अगर शरीर में कोई पत्थ्री भी आता ही है ना? कई मेटरों में जोती कमजोर पढल रही है जाले पढलखे चसमा बढ़ने लगा रात को आखों में जलन होने लगी रात को मैं इन्द नहीं आ रही है तो बेसाक के महीने में जो दूर्वा होती है इस दूर्वा को तोड़ लाओ जहां पर अशुक सुंदरी का इस्थान पर उस जुर्वा को रव दो और कुंद कैश्वर महादेव के नामा कुंद कैश्वर महादेव का नाम लेकर उसको खाना प्राराम कर देखे कि एक दूर्वा रोजखाऊ जो पत्थरी है या नेत्रों में तकलीफ है या कुई ना कुई तात्री को नीदनी आना बेचे नी हो जाना घबराड़ आना धीरे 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 20 दिन की वह दूर्वा आए 20 दूर्वा एक एकत्व खना चलो परो चार या पांच दिन लगे कि अपने आपको कोई खाने की जुर्द में पड़ेगे जिस नारी का रजो धर्म से जुड़ा हुआ जो भी तकलीफ होती है केवल हाथ में जल लेकर आशकनी का नाम लेकर भी वो पान कर लेती है तो रजो धर्म से जुड़े हुए सारे दुख कहते हैं कि गर्भ में गरभासाय में अगर गाठ भी पड़ गई है और डाक्तर कह रहा है कि बच्चादानी में गाठ है और इसका आप्रेशन होना जरूरी है आसकनी रक्ष्य प्रजापती की पहली पतनी का मात्र स्मर्ण तरतर अगर आच्मन पानी का कर लिया जाए तो गाठ भी गर्मासाई की गलना प्रारंब हो जाती है यह वो नाम यह वो शब्द है अगर मान लो शरीर में कोई काठ पड़ The doctor a face कर रहा हो उस जघहँ पर प्रजापती पीरन की पुत्री कि आसकनी का नाम कि किल हो जाए प्रजापती कि और सब ओढ़िए क्या नाम है इस स्मर्ण है और हर हर कि हम आसकनी का नाम भी नहीं बोल सकते तो इसी आज सकनी का एक नामे वीरनी क्या नामे आसकनी का स्मरण अगर काथ भी और बाशने में है और डाक्टर गोल रहा है कि आप रिज्चन है कराना है दॉप्टर साब से कहना साब जल्दी तो नहीं है पंदरा दिन का समय तो मिल सकता है या दस लिए तो मिल सकता है इस प्रिशन कराने के लिए पिर según का नाम लेकर शिवजी की हिए शिवलेंग़ स्मर्पित करें तो यह डंडी का मुख जब हम शिवजी को चढ़ाते हैं इस अब की बार आसक्नी का नाम लेकर स्वासय कर देद्थ आप समर्पित आपके वार आसक्नी का कर करना धिक शिव को याद करते हुए अजय को जब मंगी ये दस दिन के बाद मैं आप अगो जाती हो एक बार शिव तर को ढो कि के जना दे ऍे बहुत यह घुख्या में को पिर अशपना की मूलता की दो हुआ एक लेप्र सुन्ट का टाँजेश घर में होना चाहिए और सुन्ट का जहां से आपको आउफिस हो जहां से आपका करना को करना जो की करना या यह उसकांतर राइट सुनतर है कोई यह गाली ना जाता कोई थे खाली ना जाता कोई तर से तुम्हारे में भी खड़ी हूं आपका कोई काम अटक रहा है कोई काम नहीं हो रहा बहुत परिशान हो गए बहुत थक गए उस काम के लिए सब के हाथ भी जोड़ लिए सब के पास होका रागए और वो काम बड़ी नहीं रहा तो निवेदन करते हैं गी के दिये में काली तिल डालकर सुंबार के दिन संकर जी के मंदर के सामने तुम रुका जी का नाम लेकर दिया लगाकर जिस काम को तुमने दुनिया के आगे कहे कर देख लिया करकर देख लिया नहीं हुआ उस कारे को एक बार दिया लगाकर निवेदन करकर फिर जाकर झाल